हेलो विद्यार्थियों, आज का हमारा नेक्स्ट टॉपिक और नेक्स्ट चैप्टर हमारा रहेगा चैप्टर सेवन, आधुनिक भौतिकी, Modern Physics. इसमें बच्चों आधुनिक भौतिकी के बारे में सबसे पहला हमारा जो इसमें पार्ट रहेगा वो रहेगा लेजर का। लेजर क्या होता है इसके बारे में आपको बताया जाएगा। इससे पहले मैं आपको बताता हूँ इंट्रोडक्शन के बारे में, क्या इंट्रोडक्शन रहता है। तो इंट्रोडक्शन में हम लोग बात करेंगे एटम की, परमाणु क्या होता है। ठीक है बच्चों, तो संसार में जितने भी कण हैं, ये जितने भी वस्तुएँ हैं, वो छोटे-छोटे कणों से मिलकर के बनी हैं। इन सूक्ष्म कणों को ही बच्चों क्या कहा गया है, परमाणु कहते हैं। ठीक है, जिसको हम लोग जो है विभाजित नहीं कर सकते। तो इसके बारे में थोड़ा सा इसकी हिस्ट्री की बात करते हैं हल्का सा। तो भारत के एक ऋषि थे कणाद, उन्होंने सर्वप्रथम परमाणु को अति सूक्ष्म परिमाण वाला सूक्ष्म सृष्टि के निर्माण का बुनियादी कण बताया, जो बहुत छोटा था। ठीक है, इसके बाद बहुत से परमाणु मॉडल हैं, वेरियस एटॉमिक मॉडल्स, विभिन्न प्रकार के परमाणु मॉडल, इनके बारे में आप बात करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले सन 1803 में जॉन डाल्टन ने परमाणु के संबंध में एक विचार दिया। ठीक है, डाल्टन का सबसे पहला परमाणु सिद्धांत था। और 1834 में फैराडे ने बताया कि विद्युत भी, इलेक्ट्रिक भी अन्य पदार्थों की तरह परमाणु है और वैद्युत आवेश के लिए एफ अपॉन एन एक इकाई है, जिसको सन अठारह सौ इक्यानवे में स्टेनो ने इलेक्ट्रॉन कहा। बाकी आप जानते हैं कि इलेक्ट्रॉन की जो है वो आवेश कितना होता है, one point six ten to power minus nineteen coulomb होता है, और उसकी जो मास होती है वो nine point one into ten to power minus thirty one kilogram होता है बच्चों, इसको आप लोग जानते ही हैं। ठीक है, इसी संबंध में बहुत से हमारे कई जो हैं एटॉमिक मॉडल्स थे बहुत प्रकार के, आप लोग पढ़े होंगे। तो, तो कई मॉडल्स कई सारे हमारे पास हैं। ठीक है, तो इसमें आप लोग देख सकते हैं कि सबसे पहला जो हमारा मॉडल था वो परमाणु का टॉमसन मॉडल था। दूसरा कौन सा था, रदरफोर्ड का नाभिकीय परमाणु मॉडल, याद रखना है आपको। और तीसरा आपका था बोर मॉडल, चौथा आपका था सोमरफेल्ड मॉडल, और पांचवा वेक्टर मॉडल, और छठा आपका था तरंग यंत्र की मॉडल। ठीक है बच्चों, तो इसमें आपका जो सिलेबस है उसमें आपका परमाणु का बोर मॉडल है। ठीक है, कौन सा, थर्ड वाला परमाणु का बोर मॉडल है आपको, तो ये आपको पढ़ना है। तो सन 1913 में प्रोफेसर नील बोर ने एक परमाणु मॉडल दिया है जो प्लांक और आइंस्टीन द्वारा प्रतिपादित विकिरण के क्वांटम सिद्धांत पर आधारित था। किस पर यह आधारित था, प्लांक के और आइंस्टीन के क्वांटम सिद्धांत के ऊपर ये डिपेंड करता था। हालांकि आपको प्लांक का क्वांटम सिद्धांत पता ही होगा। प्लांक ने बताया था कि क्या होता है बच्चों, प्रकाश जो है वो ऊर्जा के छोटे-छोटे बंडलों और पैकेटों के रूप में चलता है, जिन्हें क्वांटा या फोटान कहते हैं। आप जानते होंगे, पढ़ा होगा आप लोगों ने, तो इसको ध्यान रखना है। ठीक है, तो इसके लिए क्या हुआ, रदरफोर्ड मॉडल की कमियों को दूर किया गया प्लांक के क्वांटम सिद्धांत के आधार पर। किसने किया था, नील्स बोर ने दूर किया, और इसके लिए उन्होंने अपने निम्न परिकल्पनाएं दी। कुछ परिकल्पनाएं नील्स बोर ने अपनी दी, इनको हम बात करेंगे। ठीक है, तीन परिकल्पनाएं उन्होंने दी थी बच्चों, इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे।
तो इसको और बता देते हैं एक बार। तो बोर का परमाणु मॉडल क्या था बच्चों? नील बोर ने क्वांटम सिद्धांत के आधार पर रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल की कमियों को दूर किया। इसके लिए बोर ने निम्न तीन परिकल्पनाएँ की। नंबर वन क्या था बच्चों? कि इलेक्ट्रॉन जो है वो नाभिक के चारों ओर केवल उन्हीं कक्षाओं में परिक्रमा करता है जिनके लिए उनका कोणीय संवेग एच अपान टू पाई का पूर्ण गुणा यानी फुल मल्टीपल होता है। ठीक है बच्चों, और जबकि रदरफोर्ड ने क्या बताया था कि नाभिक के चारों ओर क्या करते हैं इलेक्ट्रॉन, जो एलिप्स के आकार की ऑर्बिट्स हैं उनमें घूमता रहता है। इन्होंने कहा वो केवल उन्हीं कक्षाओं में ही जो है घूमता है जिनका कोणीय संवेग जो होता है angular momentum H upon two pi के जो होता है मल्टीपल में होता है। यदि इलेक्ट्रॉन का मास स्मॉल एम मान लिया जाए और जो हमारा सर्कुलर पाथ था उसकी रेडियस स्मॉल are हमने मान ली और जो उसका हमारा वेग था, ठीक है, ऑर्बिटल वेलोसिटी वो मान ली वी है, तो हमारा जो है वो कोणीय संवेग बच्चों वो फार्मूला निकल करके आता है M V R equal to N H upon two pi, where N जो होगा बच्चों वन टू थ्री आगे जो भी होगा वो हो जाएगा। एन जो है वो कक्षाओं की संख्या रहेगी। बोर के अनुसार इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर कुछ निश्चित कक्षाओं में घूम सकते हैं, जिन्हें क्या कहते हैं बच्चों, स्थायी कक्षा कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों, स्थायी कक्षा कहते हैं। सेकंड इनकी परिकल्पना थी कि इलेक्ट्रॉन जो है वो स्थायी कक्षा में घूमते समय ऊर्जा का उत्सर्जन नहीं करता। पहले प्रश्न उठता था कि भाई यदि इलेक्ट्रॉन जो है वो मान लिया जाए नाभिक के चारों ओर कक्षाओं में घूमता है तो इसको घूमने के लिए क्या चाहिए होगा, ऊर्जा चाहिए होगी। तो इसको घूमने के लिए ऊर्जा कहाँ से आती है? तो इस चीज़ को उन्होंने बताया कि भाई बोर ने कि ऐसा है कि इलेक्ट्रॉन जब स्थायी कक्षाओं में घूमता है तो ऊर्जा का बिल्कुल भी उत्सर्जन वो नहीं करता, जिसके कारण इसका घूमना पॉसिबल हो पाता नहीं। तो भाई ऊर्जा नहीं होगी तो घूम ही नहीं पाएगा, और अगर थोड़ी बहुत थी भी तो धीरे धीरे क्या हो जाएगी, वो खत्म हो जाएगी, है ना। अतः परमाणु का स्थायित्व जो है बना रहता है और उन्हें हम लोग क्या कहते हैं, ऊर्जा स्तर। में घूमता है उन्हें क्या कहते हैं बच्चों, ऊर्जा स्तर कहते हैं। ये हमारा एक स्ट्रक्चर रहेगा, ये आप लोग केमिस्ट्री में पढ़ चुके होंगे, इसको बनाना है, सामान्य सा स्ट्रक्चर है, कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। बहुत पुराना सा आप पढ़ चुके हैं, नाइन टेंथ में पढ़ा होगा, इसको बनाना है बच्चों। तो कहने का तात्पर्य ये था कि यदि इलेक्ट्रॉन जो है नाभिक के चारों ओर बहुत सी कक्षाओं में घूमेगा तो ऊर्जा कहाँ से आएगी, और यदि उसके पास कुछ ऊर्जा मान लिया पहले से थी तो धीरे धीरे जब वो नष्ट हो जाएगी, खत्म हो जाएगी, तो उत्सर्जन के कारण तो धीरे धीरे इलेक्ट्रॉन क्या होगा, नाभिक में उसकी त्रिज्या लगातार घटती चली जाएगी और वो नाभिक में गिर जाएगा। तो इस चीज़ का खंडन किया किसने, नील्स बोर ने, और उन्होंने बताया कि इलेक्ट्रॉन जब नाभिक के चारों ओर विभिन्न वृत्तीय कक्षाओं में घूमता है तो वो ऊर्जा का उत्सर्जन बिल्कुल नहीं करता है, जिसके कारण नाभिक का स्थायित्व जो है बच्चों बना रहता है। थ्योरी का था इसलिए मैंने आपको ऐसे करा दिया, ठीक है। नेक्स्ट हमारा तीसरा पॉइंट का था कि सामान्यतः परमाणु अपने निम्नतम ऊर्जा स्तर में होते हैं। कहाँ होते हैं अपने निम्नतम ऊर्जा स्तर का मतलब क्या होते हैं अपने, जो हमारी लोअर स्टेट होती है, लोअर एनर्जी लेवल सबसे पहला वाला उसमें रहता है।
लेकिन जब इन्हें किसी बाह्य स्रोत से, बाह्य स्रोत का मतलब एक्सटर्नल किसी पावर से, हम लोग एक्सटर्नल किसी सोर्स से क्या करते हैं, पर्याप्त मात्रा में इसको ऊर्जा हम लोग दे देते हैं। मान लीजिए इलेक्ट्रॉन अपने निम्न ऊर्जा स्तर में पड़ा हुआ था और उसको क्या हुआ, किसी प्रकार से जो है ऊर्जा मिल जाती है, तो वो क्या करता है, वह अपने ऊर्जा स्तर को छोड़ करके किसी उच्च ऊर्जा स्तर में चला जाता है। यानी निम्न लेवल में जो था उसको जब एनर्जी मिल जाती है तो वो हायर लेवल में क्या होता है बच्चों, वहाँ से चला जाता है और वहाँ केवल दस की घात माइनस आठ, ten to power minus eight second तक ठहरता है और रुकने के बाद अपने फिर से पुराने ऊर्जा स्तर में वापस आ जाता है। ठीक है बच्चों, और वापस आते समय ये ऊर्जा का जो उत्सर्जन था वो वैद्युत चुंबकीय तरंगों इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के अनुसार कर देता है। ठीक है बच्चों, फिर समझ लेते हैं कि सामान्यतः जनरली सभी एटम्स जो होते हैं, वो परमाणु जो होते हैं, वो अपने कहाँ होते हैं, निम्न मिनिमम एनर्जी लेवल में होते हैं। लेकिन जब उनको किसी एक्सटर्नल सोर्स से, ठीक है, एनर्जी मिल जाती है तो ये अपने क्या करते हैं, उस ऊर्जा स्तर को छोड़ करके हायर एनर्जी लेवल में चले जाते हैं और वहाँ बच्चों दस की घात माइनस आठ, ten to power minus eight second तक ठहरते हैं। ये बहुत सूक्ष्म समय है, बहुत कम समय है, और अपने मूल ऊर्जा स्तर में बच्चों वहीं से वापस आ जाते हैं। और जब वे वापस आते हैं तो ऊर्जा का उत्सर्जन बच्चों कैसे वैद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में वहाँ से कर देते हैं। ठीक है, ध्यान रखना है, एक फार्मूला हमारे पास में है तो इस फार्मूले को हम लोग ध्यान रखेंगे। Delta E equal to E two minus E one. E two minus E one का मतलब क्या है, दोनों ऊर्जा स्तरों की एनर्जी का गैप डिफरेंस। ठीक है, इक्वल टू कितना होना चाहिए फार्मूले के according, H C upon lambda, where H क्या है बच्चों, प्लांक कांस्टेंट रहेगा, सी तो आप जानते हैं, ठीक है, नाम को पता ही होगा आपको, लैम्डा जो है वेवलेंथ होगी। ई टू बराबर एन बराबर टू स्तर की ऊर्जा रहेगी, ई वन बराबर एन वन बराबर पहले ऊर्जा स्तर रहेगी, और एच बच्चों क्या रहेगा, प्लांक का कांस्टेंट रहेगा। ठीक है, ठीक है बच्चों, तो इसी के बाद में क्या होता है कि जब बोर ने इतनी बड़ी उपलब्धि हम लोगों को दी, बोर मॉडल के आधार पर आधुनिक भौतिकी की अनेक समस्याओं का समाधान किया जाना बच्चों संभव हो सका। ठीक है, इसके लिए बोर को 1922 में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित भी किया गया। ठीक है बच्चों, समय के अनुसार बोर के मॉडल में क्या हुआ, सोमरफेल्ड ने और डी ब्रोगली ने बहुत से सुधार भी किए। इसके बाद हमारा अगला टॉपिक रहता है इसी चैप्टर का, परमाणु के व्यक्त ऊर्जा स्तर। ठीक है बच्चों, तो क्या होता है, प्लांक का क्वांटम सिद्धांत तो पढ़ा होगा आप लोगों ने, प्लांक्स क्वांटम थ्योरी कि प्रकाश जो है वो ऊर्जा के छोटे छोटे बंडलों और क्या होता है पैकेटों के रूप में चलता है, यानी वो कंटिन्यूअस ना होकर के ऊर्जा के छोटे छोटे बंडलों और पैकेटों के रूप में चलता है, जिनको क्या कहा गया बच्चों, क्वांटा या फोटॉन कहते हैं। ठीक है, जिसकी एनर्जी कितनी होती है, एच न्यू होती है, E equal to H nu होती है। ठीक है, E equal to H nu, E क्या है, एनर्जी है, एच क्या है, प्लांक कांस्टेंट है, और न्यू जो है बच्चों वो क्या है हमारा, आप जानते हैं प्रकाश की आवृत्ति रहती है। तो इसमें और थोड़ा सा देखते रहते हैं प्रकाश का उत्सर्जन एवं अवशोषण पदार्थ के परमाणुओं द्वारा ही होता है, ठीक है। अतः किसी पदार्थ द्वारा अवशोषित उत्सर्जित ऊर्जा एच न्यू की पूर्ण गुणज होनी चाहिए, ठीक है। अतः किसी पदार्थ द्वारा अवशोषित ऊर्जा एच न्यू होनी चाहिए या टू एच न्यू होनी चाहिए या थ्री एच न्यू होनी चाहिए, कुछ भी हो सकती है। इनके बीच में जैसे कि one point five H nu comma two point four H nu, two point five H nu, ये जो है पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से इसलिए परमाणु में व्यक्त ऊर्जा स्तर होते हैं। परमाणु के ऊर्जा स्तर संबंधी ये तथ्य परमाणु की ऊर्जा अवस्था का क्वांटीकरण कहलाता है, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट हमारा टॉपिक यहाँ से रहता है, कुछ हमारे इंपॉर्टेंट टर्म्स रहते हैं, इनको पढ़ना है। तो पहला रहता है मूल ऊर्जा और मूल ऊर्जा स्तर। तो मूल ऊर्जा यानी ground energy and ground energy level क्या होता है, तो इसको ध्यान रखना, डेफिनेशन है, एक बार पढ़ लेना है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन पढ़ना है कि परमाणु की वह अवस्था जिसमें उसके नाभिक और इलेक्ट्रॉनों के बीच स्थिर वैद्युत आकर्षण बल के कारण इनकी स्थितिज ऊर्जा न्यूनतम हो जाती है। कितनी हो जाती है बच्चों? इनकी स्थितिज ऊर्जा कैसे हो जाती है? न्यूनतम हो जाती है। परमाणु की मूल अवस्था या न्यूनतम अवस्था यानी ग्राउंड स्टेट कहलाती है। इसके संगत परमाणु का जो भी ऊर्जा स्तर होगा उसे हम लोग क्या कहेंगे? मूल ऊर्जा स्तर कहेंगे, ग्राउंड एनर्जी लेवल कहते हैं। इसी क्रम में बच्चों नेक्स्ट टॉपिक हमारा रहता है उत्तेजन विभव, ठीक है बच्चों। तो क्या होता है उत्तेजन विभव? वह न्यूनतम विभव जो इलेक्ट्रॉन को इतनी ऊर्जा दे दे, कोई इलेक्ट्रॉन जो ग्राउंड स्टेट में था उसको इतनी ऊर्जा दे सके कि वह इलेक्ट्रॉन किसी परमाणु से टकराने पर उसे उत्तेजित कर दे, ठीक है। किसी परमाणु से टकरा जाए उसको क्या कर दे, एक्साइटेड कर दे, और परमाणु का उत्तेजन विभव वो क्या क्या होगा कहलाएगा, ठीक है बच्चों। वह न्यूनतम विभव जो किसी इलेक्ट्रॉन को इतनी ऊर्जा दे पाए कि वह इलेक्ट्रॉन किसी परमाणु से टकराने पर उसे उत्तेजित कर दे, परमाणु का उत्तेजन विभव कहलाता है। इसी क्रम में बच्चों नेक्स्ट हेडिंग हमारा क्या रहेगा, आयनन विभव, आयोनाइजेशन पोटेंशियल। तो आयनन क्या होता है जानते होंगे आप लोग, केमिस्ट्री में पढ़ा होगा। वह न्यूनतम त्वरक विभव जो किसी इलेक्ट्रॉन को इतनी ऊर्जा दे सके जिसमें परमाणु आयनित हो जाए, परमाणु का आयनन विभव कहलाएगा। सब ध्यान रखना है, आयनन में आयनित हो जाएगा और उत्तेजन में उत्तेजित हो जाएगा, ठीक है। क्या कहलाएगा? आयनन विभव कहलाएगा, उत्तेजन विभव कहलाएगा। पारे के परमाणु का प्रथम उत्तेजन विभव बच्चों 4.86 वोल्ट और आयनन विभव 10.4 वोल्ट होता है। इसको आप लोग ध्यान रखेंगे। तो ये छोटी छोटी डेफिनेशंस थी, इनको आसानी से पढ़ेंगे, याद कर लेंगे, ठीक है बच्चों। इसी क्रम में बच्चों नेक्स्ट हमारा टॉपिक रहता है उत्सर्जन संक्रमण, एमिशन ट्रांजिशन, ठीक है बच्चों। तो क्या होता है, साधारणतः सभी परमाणु, आपको बताया जा चुका है कि साधारणतः सभी परमाणु अपने मूल ऊर्जा स्तर यानी ग्राउंड स्टेट में होते हैं, लेकिन जब इसे किसी बाह्य स्रोत से पर्याप्त ऊर्जा मिल जाती है तो वे अपनी मूल अवस्था को छोड़ करके, यानी ग्राउंड स्टेट को छोड़ करके किसी उच्च ऊर्जा स्तर, हाई एनर्जी लेवल में चले जाते हैं। अभी पढ़े हैं आप लोग। और वहाँ ten to power minus eight second तक रुकने के बाद पुनः अपनी मूल कक्षा में बच्चों वापस आ जाते हैं। और वापस आते समय ये जो ऊर्जा उनके पास थी उसको जो है फोटॉन के रूप में क्या कर देते हैं, उत्सर्जित कर देते हैं। ठीक है बच्चों, तो ये हमारा डायग्राम रहेगा, इसको बार बार देख के बना लेंगे आप लोग। ठीक है, इस तरीके से लाइन खींचनी है, थोड़ी चार पाँच लाइन के बाद एक और लाइन, फिर दो, फिर एक और खींच लेना। तो ये हमारे ऊपर वाले जो रहेंगे, ठीक है, वो हाई एनर्जी लेवल रहेगा, वन टू, नीचे वाला थ्री फोर फाइव सिक्स, उसको बना देना है। Zero four point eight six electron volt, six point six seven electron volt रहेगा। ठीक है, तो प्लांक के अनुसार क्या होता है फार्मूला, डेल्टा ई टू कितना होता है, एच न्यू होता है। यदि उत्सर्जित प्रकाश की वेवलेंथ तरंगदैर्ध्य लैम्डा और प्रकाश की चाल वेलोसिटी कितनी है बच्चों, सी है, तो डेल्टा ई इक्वल टू क्या हो जाएगा, एच सी अपॉन लैम्डा हो जाएगा। फार्मूला पता होगा, लैम्डा यहाँ से हम लोग निकाल लेंगे, लैम्डा इक्वल टू क्या आ जाएगा, delta S C upon up delta E हो जाएगा। यदि डेल्टा ई इलेक्ट्रॉन वोल्ट में नापा जाए तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट के लिए क्या करना पड़ेगा, delta E equal to delta E भी कर देंगे, ई बी मतलब इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तो ये कितना हो जाएगा, one point six ten to power minus nineteen coulomb हो जाएगा। लैम्डा इक्वल टू वैल्यू निकाल लेंगे, ठीक है, एच की वैल्यू क्या होती है, प्लांक नियतांक six point six ten to power minus thirty four, C की value three into ten to power eight, delta E की वैल्यू बता चुके हैं, डेल्टा ई रहेगा। और हमारा साथ में क्या था, जो हमारा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में उसको कन्वर्ट किया, one point six ten to power minus nineteen coulomb रहेगा। ठीक है बच्चों, इसको हम लोग जो है सॉल्व करेंगे। तो सॉल्व करने के बाद में क्या जाएगा, लेमडा इक्वल टू कितना आ जाएगा, one two three seven five into ten to power minus ten upon delta E metre, ten point ten, ten to power minus ten जो होता है बच्चों वो कितना होता है, वन एंगस्ट्राम होता है। तो इसको हम लोग हटा करके इसको वन एंगस्ट्राम भी कर सकते हैं। तो लेमडा इक्वल टू कितना आ जाएगा, बारह तीन सौ पचहत्तर एंगस्ट्राम अपॉन डेल्टा ई। ये हमारा फाइनली फार्मूला रहेगा। तो ये जो टॉपिक था बच्चों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, इसको आप लोग पढ़ लेंगे और पढ़ के समझेंगे, किसी प्रकार की कोई दिक्कत है तो बताएंगे। ठीक है, आज के लिए इतना ही।